नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ आपसे बिल्कुल स्वस्थ एवं मस्त होंगे। सबसे पहले स्टार्ट करना चाहता हूँ सबसे इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ, जो हम सभी इंडियन ट्रेडर्स, इंडियन इन्वेस्टर्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जान लेना। यहाँ पे दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ अनफेयर Crypto टैक्सेशन के बारे में, जिसका एक उदाहरण दोस्तों यहाँ पे निश्चल शेट्टी साहब ने दे दिया है, जो कि एक बहुत ही बड़ी मूव कहला रही है खुद में। और दोस्तों हम पूरा फुल सपोर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। क्या आप सभी को ये जो Indian Crypto टैक्सेशन आ रहा है, जिसे बहुत सारे लोग अनफेयर Crypto Tax भी कह रहे हैं, दोस्तों उसके रिगार्डिंग एक इंपॉर्टेंट video बनाने का सोच रहे हैं, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जागरूक किया जाए कि भैया क्या हो रहा है टैक्सेशन के साथ और क्या कुछ हमें देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों फर्स्ट टाइम दोस्तों Indian Crypto में ऐसा होने वाला है, जहाँ की दोस्तों शायद से सभी लोग एक साथ मिलके इस पर आवाज़ उठाने वाले हैं। तो क्या दोस्तों आप सभी सपोर्ट करने वाले हो? क्या दोस्तों आप सभी चाहते हैं कि इस टॉपिक पे video आनी चाहिए? क्योंकि दोस्तों देखिए, अगर आवाज़ नहीं उठेगा तो भैया आपको तो पता है फिर कुछ हो ही नहीं सकता। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे एक क्लियर एग्जाम्पल निश्चल शेट्टी साहब ने दिया है, invest one hundred rupees in coin one, मतलब एक कॉइन में आपने सौ रुपये लगाया और उससे आपको प्रॉफिट हुई सौ रुपये की, तो आपकी टोटल पैसे कितने हो गए भैया? दो सौ रुपये। अब जब आपके पास दो सौ रुपये तो आप हो गए, तो आपने सोचा चलो भैया दो सौ रुपये तो हो गए, चलो मैं दूसरी कॉइन में पैसे लगा देता हूँ। और दूसरी कॉइन पे आप, आपने जब पैसे लगाया तो आपके पास हो गए जीरो रुपये, मतलब दो सौ रुपये डूब गए, कॉइन टोटली मतलब नीचे चला गया। अब आपने जब बेचा तो आपके पास आए हाथ में कितने रुपए? जीरो रुपये। लेकिन दोस्तों ये जो टैक्सेशन चल रहा है, ये जो टैक्स लॉ इंडिया में बन रही है, उसके अकॉर्डिंग आपको Tax कितना देना पड़ेगा? तीस रुपये। अब आपके पास जीरो रुपये बचे हैं तो आप तीस रुपये Tax कहाँ से दोगे? और अगर ये बिल पास हो गया तो आपको वो तीस रुपये Tax देना पड़ जाएगा दोस्तों। तो फिर आप अपने पॉकेट से Tax दोगे या फिर कहाँ से दोगे, ये तो आपको डिसाइड करना पड़ेगा। बट इस चीज़ पे आवाज़ उठाना इंपॉर्टेंट है या नहीं, ये ज़रूर से कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिए, क्योंकि दोस्तों हम इस पर एक पूरी मतलब दोस्तों अच्छे से video बना के लाने की कोशिश करने वाले हैं और आप सभी का सपोर्ट चाहेंगे दोस्तों। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, video को लाइक कीजिए, क्योंकि आज शाम तक इस पे एक बहुत ही बड़ी video आपको हमारे चैनल की तरफ से देखने को मिलने वाली है। और दोस्तों मैं आप सभी से कभी नहीं कहता हूँ ज़्यादा जोर से, मतलब कभी आपको बोलता भी नहीं हूँ कि भैया मेरे वीडियोस को ज़्यादा आप शेयर करो, लाइक करो। दोस्तों एक बार कह देता हूँ, लेकिन दोस्तों आज दिल से रिक्वेस्ट करूँगा कि जब वो video आए तो दोस्तों अपने तरफ से कोशिश कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करने का, क्योंकि दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्योंकि बात मेरी नहीं है दोस्तों, बात इंडिया के हर एक इन्वेस्टर्स की है। क्योंकि देखिए दोस्तों इंडिया में सभी आदमी, सभी व्यक्ति अमीर नहीं है, सबके पास करोड़ों नहीं होते हैं, जो वो थोड़ा Tax दे देंगे तो दिक्कत हो जाएगा या फिर उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। यहाँ पे बहुत सारे मिडिल क्लास फैमिली भी है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपका सपोर्ट मांगूंगा, प्लीज़ दोस्तों आज दिन में मैं कोशिश करूंगा शाम चार बजे तक ये video लेके आ जाऊं, तो चार बजे बिल्कुल तैयार रहिएगा।
जैसे वीडियो आए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और दोस्तों वीडियो को सभी तक पहुंचाने की कोशिश कीजिएगा, इस पर बहुत बड़ी वीडियो हम लेके आ रहे हैं। चलिए सीधे बढ़ते हैं अपने अगले Crypto Update की तरफ। और दोस्तों यहाँ पे अगर हम अगली अपडेट की तरफ नजर डालें तो दोस्तों अब लोगों की जो थोड़ी मोड़ी एक्सपेक्टेशन बची हुई है अब वो supreme court के तरफ जाकर अटक रही है दोस्तों, क्योंकि देखिए गवर्नमेंट का ये जो मूव है थर्टी परसेंट टैक्स वाला, इससे लोगों को बड़ा झटका भी लगा है। और कुछ लोग जरूर से मतलब दोस्तों अगर आप देखिएगा प्रैक्टिकली सच्चाई अगर कहूँ तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग खुश नहीं होंगे, क्योंकि दोस्तों देखिए तीस परसेंट टैक्स भी ले रहे हैं, ऊपर से एक परसेंट टी डी एस पर ट्रांजैक्शन पे, मतलब ओवरऑल अगर सिनेरियो देखें, ऊपर से आप जीएसटी की बात कर रहे हैं, र्यूमर्स जीएसटी की निकल के आ जाती है, मतलब कितना कितना लोग कमाए क्या और भरे क्या, ये समझ में नहीं आ रहा दोस्तों। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सभी लोगों की नज़र अब जा रही है सीधे सीधे supreme court की तरफ, क्या supreme court टैक्सेशन पे या फिर ये जो टीडीएस लग रहा है इस पे कुछ करेगी कार्रवाई, या फिर दोस्तों देखिए आगे सीन क्या होता है। आपको क्या लगता है जरूर से कमेंट सेक्शन में अपनी राय दीजिएगा दोस्तों। क्या आपको लगता है supreme court तक ये बात पहुंचनी चाहिए, और क्या दोस्तों आपको लगता है supreme court को लोगों के हित में थोड़ा कुछ काम करना चाहिए, इस पे आप सभी की राय क्या है जरूर से कमेंट सेक्शन पे आपकी राय जरूर से दीजिएगा दोस्तों। चलिए सीधे बढ़ते हैं अपने अगले Crypto Update की तरफ। और दोस्तों यहाँ पे अगर हम अगली अपडेट की तरफ मूव ऑन करें तो यहाँ पे दोस्तों बड़ी अपडेट ये निकल के आ रही है कि भैया लोगों की एक्सपेक्टेशन एक बार फिर से सोलाना से बढ़ती नजर आ रही है, जहाँ की लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि भैया सोलाना जो है एक बार फिर से चालीस परसेंट तक की प्रॉफिट जनरेट करके दे सकती है, क्योंकि भैया मार्केट जो है बयालीस हज़ार डॉलर्स के ऊपर ट्रेड कर रही है, और अगर बयालीस हज़ार डॉलर्स को मार्केट सस्टेन कर लेती है तो अगला जो टारगेट है मार्केट का वो है छियालीस हज़ार डॉलर्स। और अगर मार्केट छियालीस हज़ार डॉलर्स को ब्रेक करती है तो बिटकॉइन और ओवरऑल Crypto market के लिए बहुत ही बुलिश मूव होगा, क्योंकि दोस्तों दुनिया भर से काफ़ी पॉजिटिव अपडेट्स निकल के आ रहे हैं Crypto को लेकर के। भले ही इंडिया में टैक्सेशन की बात हो रही है, बट दूसरी तरफ अगर आप देखिएगा तो शायद से दोस्तों मलेशिया और डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज की तरफ से Crypto को लेकर के काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव खबरें निकल के आ रही है। और दोस्तों अगर कुछ पॉजिटिव अपडेट्स की यहाँ पे हम बात करें तो भैया यहाँ पे फ्लोरिडा के गवर्नर की तरफ से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात रखी गई है। उन्होंने क्लियरली कह दिया है भैया कि भैया स्टेट जो है वो एक्सेप्ट करेगी अब से टैक्स बिटकॉइन में भी। मतलब दोस्तों अगर आपको टैक्स पेमेंट करना है अपनी अर्निंग्स की तो आप बिटकॉइन के थ्रू भी आप टैक्स पेमेंट कर सकते हैं। तो ओवरऑल अगर हम देखें दोस्तों यूएसए के कुछ स्टेट्स की तरफ से बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव अपडेट निकल के आ रहे हैं, और धीरे धीरे एक स्टेप बाय स्टेप अगर आप देखिएगा दोस्तों तो धीरे धीरे सभी बढ़ रहे हैं Crypto ट्रांसफॉर्मेशन की तरफ, और बहुत सारे ऐसे स्टेट निकल के आ रहे हैं यूएसए में भी जो Crypto को बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं। तो ये वर्ल्ड से अगर हम देखें तो Crypto को लेकर कुछ अच्छी खबर भी निकल के। अब दोस्तों अगर आप इस अपडेट पे भी नजर डालिएगा तो यहाँ पे चिप सप्लायर क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का चिप तो आप यूज़ करते ही होंगे अपने मोबाइल में। एक समय के लिए क्वालकॉम स्नैपड्रैगन इतनी ज़्यादा फेमस चिप मैन्युफैक्चरर बन गई थी मोबाइल मार्केट में कि भैया इसको टक्कर देने वाला कोई नहीं था, और अभी भी ये बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी की चिप बनाती है। मीडियाटेक भले ही इसे नेक टू नेक टक्कर दे दी है दोस्तों, लेकिन अभी भी अगर आप देखिएगा तो चिप सप्लायर क्वालकॉम ने क्रिएट करा है दोस्तों यहाँ पे 100 मिलियन डॉलर्स की मेटावर्स इन्वेस्टमेंट फंड, जो कि आपको दिखा रही है जो Crypto है वेब 3.0 है, मेटावर्स का कॉन्सेप्ट है दोस्तों, कितने तेज़ी से मार्केट में आगे बढ़ रहा है। एनएफटीज की भी आप बातें सुनते ही होंगे, जो कि दोस्तों एक दुनिया को नई शेप दे रहा है और बता रहा है कि आगे चल के ये दुनिया को लीड कर सकते हैं। तो फिर क्या हम इंडियंस इसमें पीछे रह जाएंगे? आपको क्या लगता है, क्या है आपकी राय? जरूर से कमेंट सेक्शन में अपनी राय बताइएगा। चलिए सीधे बढ़ते हैं अपने अगले Crypto Update की तरफ। और दोस्तों एक बुरी खबर ये निकल के आ रही कि भैया बैंक ऑफ अमेरिका की तरफ से वार्निंग दे दी गई है कि भैया जो तेल के दाम है वो 200 डॉलर प्रति बैलर, बैरल पहुंच सकते हैं, जो कि पूरे दुनिया में एक बहुत ही खराब सिचुएशन पैदा कर देगा। दोस्तों यहाँ पे एक तरफ इन्फ्लेशन की दरें इतनी तेज़ी से बढ़ रही है, मतलब दोस्तों महंगाई इतनी तेज़ी से बढ़ते जा रही है। अगर प्रैक्टिकल एग्जांपल हम अपनी कंट्री की भी ले तो दोस्तों आपको याद होगा मस्टर्ड ऑयल, सरसों तेल जो आप यूज़ करते हैं, दो साल, ढाई साल या तीन साल पकड़ लीजिए पहले लगभग एक सौ, एक सौ बीस रुपये लीटर मिलता था आपको मस्टर्ड ऑयल। और वही तेल के दाम अगर आप देखिएगा दोस्तों तो 220 या 200 रुपये के लगभग हो ही चुके हैं, जो कि दिखा रही है कि भैया इन्फ्लेशन की रेट कितनी तेज़ी से बढ़ रही है। और इसमें दोस्तों क्या आपको लगता है फिएट करेंसी आपका सहारा बन पाएगी? क्या फिएट करेंसी में जो आपने पैसे रखे हैं वो क्या इस बढ़ते इन्फ्लेशन के रेट को टक्कर दे पाएगी? क्या है आपकी राय, ये भी जान लेना बहुत ही ज़्यादा जरूरी हो जाता है, क्योंकि भैया यहाँ पे बैंक ऑफ अमेरिका की तरफ से वार्निंग दी गई है दो सौ दो सौ डॉलर जो है प्रति बैरल यहाँ पे तेल के दाम हो जाएंगे। मतलब अभी जो रेट चल रहे हैं दोस्तों उससे लगभग बहुत ज़्यादा प्राइस बढ़ जाएगा। तो इंडिया में भी हमें पेट्रोल डीजल के प्राइस बढ़ते हुए शायद से देखने को मिलेंगे क्या? और अगर ये दाम बढ़ते हैं तो इसका सीधा इम्पैक्ट हमारे पॉकेट पे पड़ने वाला है दोस्तों। तो ये सारे अपडेट मैं ज़रूर से चाहूँगा कि आप सभी शेयर करें सभी के साथ और सभी को पता लगे दोस्तों एटलीस्ट चल क्या रहा है। चलिए सीधे बढ़ते हैं अपने अगले Crypto Update की तरफ। और फाइनली दोस्तों अगर हम अपडेट देखें तो Shiba Inu की एक इंपॉर्टेंट एनालिसिस निकल के आई है, जिसमें बताया जा रहा है Shiba Inu जो पैटर्न बना रही है वो काफ़ी बुलिश पैटर्न बना रही है और यहाँ पे पॉसिबल प्राइस टारगेट बहुत ही हाई हो सकती है दोस्तों। जहाँ की अगर हम देखें तो Shiba Inu अगर अपने रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करती है तो एक बार फिर से अपने ऑल टाइम हाई को ब्रेक करने की तरफ बढ़ सकती है, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है Shib होल्डर्स के लिए। लेकिन मार्केट को इसके लिए पॉजिटिव रहना जरूरी है और अगर मार्केट में दो तीन और इंपॉर्टेंट पॉजिटिव अपडेट आ जाते हैं तो भैया मार्केट काफ़ी पॉजिटिवली आप सभी को रिएक्ट करके दिखा सकता है। तो आप सभी को क्या लगता है, क्या मार्केट अभी चल के पॉजिटिव होने वाला है, क्या है इस पर आपकी राय? जरूर से कमेंट सेक्शन में अपनी राय बताइएगा। और अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि दोस्तों हम आप सभी तक रियलिस्टिक इन्फॉर्मेटिव Crypto अपडेट्स पहुंचाते हैं, बिल्कुल अनबाइस्ड रिव्यू देते हैं दोस्तों, जो कुछ भी रहता है क्लियरली आपके सामने रखते हैं। तो जरूर से उम्मीद करता हूं कि आप सभी जरूर से हमें अपना सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे और जल्दी से कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों। फिर मिलेंगे आप सभी से अपने अगले वीडियो में। Thank you very much for watching the video my dear friend.